जैहिन दोस्तों आखिर बिराट कोहली ने दो साल बाद टेस्ट मैच में भी सेंचुरी लगा ही दी और इस बार निसाने पर और श्रिलिया के बॉलर थे कोहली ने अपने इंटरनेशनल करियर का 75 सतक लगाया और टेस्ट मैचों का 21 सतक लगाया सतक के मामले में उबर आल उनसे आगे सिर्फ सचिन तेंदुलकर ही मौजूद हैं जिनके टोटल 100 सतक हैं कोहली ने कल तीसरे दिन ही शाम को अपना 50 रन कंपलीट कर लिया था आज अपना सतक भी पूरा किया उसके बाद 150 रन भी पूरे कर लिये और जब लग रहा था कि आज 200 रन बन जाएंगे तब कोहली ने एक गलत शॉट खेल करके अपना विकेट गवा दिया या ये कहें कि स्टीव स्मित ने बहुत ही बेहतरीन जाल बुनी थी कोहली के लिए और जिस तरीके से फिल्डिंग सजा करके रखी थी उसमें कोहली फस गए और इस तरीके से वो रनों की बढ़त हांसिल कर ली आज सुबह जब भारत बैटिंग करने के लिए आई तब पहले सत्र में रविंदर जरेजा का विकेट खो करके 131 ओबर्स में 362 रन बनाये थे आज फिर मैदान पर स्रेय सायर नहीं दिखे क्योंकि उनको सुबह ही स्कैनिंग के लिए ले जा अगर यहां पर बात करें तीसरे सत्र की तो भारत ने 158 ओबर में 5 विकेट के नुकसान पर 472 बना लिये थे तीसरे सत्र से पहले इसी सत्र में कोहली ने अपना सतक भी पूरा कर लिया भारत की तरब से एक अनोखा रिकॉर्ड भी पहली बार बना है जो कि भारत ने पहले बिकेट से ले कर 6 बिकेट तक हर बिकेट के लिए 50 पलस की पार्टनर सी पहली बार करी इससे पहले 5 बिकेट तक की भारत ने की थी बिराट ने ऑस्टेलिया के खिलाब सबसे ज़्यादा सतक लगाने के मामले में दूसरे नंबर पर आ गये हैं बिराट ने ऑस्टेलिया के आप टेस्ट ODI मिला करके अब तक 16 सतक लगाएं हैं उनसे आगे सिर्फ सचिन तेंदुलकर हैं जिनके नाम 20 सतक ऑस्टेलिया के खिलाप वंडे और टेस्ट मैचों को मिला करके हैं अगर बात करें यहां पर भारती इनिंग की पहले इनिंग की तो रोही सर्मा ने लावुसेन को कैच दे करके वहां पर आउट हुए थे 35 के स्कोर पर सुम्मन गिल को नाथन लेवन ने लबी डबलू आउट किया था 128 के स्कोर पर पुजारा आउट हुए थे 42 के स्कोर पर लेही सत्र में वह आउट हुए थे टॉड मॉर्फी ने उनको आउट किया था ख्वाजा के हाथो कैच करा करके 84 बॉल का सामना किया था 28 रन बनाये थे जिसमें 2 चौके 1 चौके सामिल थे उसके अलावा स्रीकर भरत ने बहुत ही अच्छा साथ दिया बिराट कोहली का 44 रन बना करके वो आउट हुए जिसमें 3 चौके 2 चौके सामिल थे अक्षर पटेल की बात करें तो उन्होंने अपना फॉर्म जारी रखा बैटिंग फॉर्म उनका अभी भी जवर्दस्त है ये स्टार्क ने उनको बोल्ट जरूर किया था लेकिन उससे पहले उन्होंने 79 रन ब बाद बिराट कोली रहे अगर बात करें ऑस्ट्रिलिया के तरब से बॉलिंग की तो इस्टार्क ने एक विकेट लिये उसके अलाबा नाथन लियोन 65 होबर में 9 मेडन फेकते हुए 151 रन दिये उसके अलाबा सिर्फ उनको तीन ही विकेट हाथ लगे अगर यहाँ पर खुन पबेलियन में और ऑस्ट्रेलिया ने अपनी दूसरी निंग में 6 ओबर में सिर्फ 3 रन बना लिये हैं और अभी भी ऑस्ट्रेलिया को 88 रन ट्राइल करने हैं दूसरी निंग में भारत की दूसरी निंग अभी होनी बाकी है कल खेल का आखरी दिन है देखते हैं कल क्या होता क्या टेस्ट मैच ड्रॉ होता है या फिर टेस्ट मैच भारत जीतता है या फिर आस्टेलिया जीतता है ये कल ही पता चल पाएगा आखरी दिन तक ये टेस्ट पहली बार यहाँ पर गया है तो इसी तरह के खबरों को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों तक अपने शेयर की